नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel daily Hisar breaking news 2.0। अगर आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। अब चलते हैं खबर की तरफ। सड़क हादसे में दो भाइयों की मौत, तेज रफ्तार ने ली जान, पिता के सपने रह गए अधूरे। हिसार दिल्ली नेशनल हाईवे पर गांव घड़ी के पास एक गाड़ी की तेज रफ्तार ने दो सगे भाइयों की जान ले ली। यह हादसा उस समय हुआ जब दो सगे भाई खच्चर रेडी लेकर जा रहे थे। उस समय गाड़ी काल बनकर आई और रेडी खच्चर को टक्कर मार दी। यह टक्कर इतनी ज़बरदस्त थी कि कार व खच्चर रेडी सड़क से दूर गड्ढे में जा गिरी। खच्चर रेडी में बैठे दो सगे भाइयों और खच्चर की मौके पर ही मौत हो गई। मृतकों की पहचान 18 वर्षीय आशीष व 15 वर्षीय नीरज के रूप में हुई। पुलिस ने मौके पर पहुंच क्रेन की सहायता से क्रेटा गाड़ी के नीचे दबे खच्चर के शव को बाहर निकलवाया। दोनों युवकों के शव को पोस्टमार्टम हेतु नागरिक अस्पताल में भिजवाया। हादसे के बाद गाड़ी चालक मौके से फरार हो गया। सड़क हादसे के कारण पल भर में अमरचंद का हंसता खेलता परिवार उजड़ गया। बताया गया कि दोनों भाई ईट भट्टा पर खाना देने और पशुओं के लिए घास लेने के लिए खच्चर गाड़ी पर सवार होकर खेत में जा रहे थे। दोनों जब खच्चर रेडी के साथ मुख्य मार्ग पर आए तो कार ने टक्कर मार दी। कार खच्चर गाड़ी तोड़ते हुए खच्चर के ऊपर जा चढ़ी। बताया गया आशीष बारहवीं करने के बाद नौकरी के लिए हिसार में कोचिंग ले रहा था। रविवार को ही वह हिसार से घर आया था। नीरज ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ता था और गांव में कबड्डी खेलने का अभ्यास करता था। वह कबड्डी का खिलाड़ी बनना चाहता था।